नमस्कार, मैं हूँ शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से 28 जुलाई को दिल्ली में मिलेंगी बंगाल के मुख्यमंत्री। पेगासस जासूसी मामले के खुलासे के बाद से ही पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री और तृणमूल कांग्रेस सुप्रीमो ममता बनर्जी केंद्र सरकार पर लगातार हमला बोल रही है। वह पाँच दिवसीय दौरे पर नई दिल्ली जा रही है। बता दें, इस दौरान वह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से भी मिलेंगी। गुरुवार को संवाददाता सम्मेलन में उन्होंने कहा कि वह दो तीन दिन दिल्ली में रहेंगी। इस दौरान प्रधानमंत्री से मिलेंगी। उन्होंने प्रधानमंत्री से मिलने के लिए समय मांगा था और पीएम ने समय दे दिया है। ममता ने कहा कि प्रधानमंत्री ने उन्हें मीटिंग का समय दिया है। 28 जुलाई को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से ममता बनर्जी की मुलाकात होगी। झारखंड में फिलहाल मानसून कमजोर पड़ा हुआ है। राज्य के सभी जिलों में एक समान बारिश नहीं हो रही है। राज्य के 12 जिलों में सामान्य से कम बारिश हुई है। बता दें, जुलाई में अब तक राज्य में करीब 403 मिलीमीटर बारिश हुई है, जबकि इस अवधि तक 421 मिलीमीटर बारिश होनी चाहिए थी। वहीं राज्य के एक दर्जन जिलों में बारिश की स्थिति सामान्य या इससे अधिक है। जामताड़ा और कोडरमा जिले में सामान्य से अधिक बारिश हुई है। छात्रवृत्ति के लिए ई पोर्टल खोलने की मांग। कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण बीएड सत्र के अनियमित रहने और नामांकन प्रक्रिया में विलंब होने के कारण शैक्षणिक सत्र 2020-21 के लिए बीएड के छात्र छात्राओं और अन्य माध्यमों से छात्रवृत्ति के लिए ई कल्याण पोर्टल खोलने का अनुरोध किया गया ताकि वे शैक्षणिक सत्र 2020-21 के लिए आवेदन कर सके। इस संबंध में राज्य के विभिन्न विश्वविद्यालयों से संबद्ध बीएड शैक्षणिक संस्थानों में सत्र के अनियमित रहने और नामांकन में विलंब होने पर अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अल्पसंख्यक व पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग ने उच्च तकनीकी शिक्षा विभाग से रिपोर्ट मांगी है। क्राइम की रोकथाम के लिए झारखंड पुलिस तैनात। राजधानी में तैनात टाइगर मोबाइल तथा बाइक दास्ता के जवानों को बड़ी जिम्मेदारी सौंपी गई है। वे 24 हॉट स्पॉट पर संदिग्धों पर नजर रखेंगे। साथ ही विभिन्न मोहल्ला में किराएदारों का भी वेरिफिकेशन भी करेंगे। सिटी एसपी ने टाइगर मोबाइल व बाइक दास्ता के जवानों के कार्यों की समीक्षा करने के बाद यह जिम्मेदारी सौंपी है। बता दें, राजधानी में वर्तमान में टाइगर मोबाइल व बाइक के तिरसठ दस्ते हैं। स्कूली बच्चों को डिजिटल सामग्री देने के मामले पर सुनवाई अगले सप्ताह। राज्य के सरकारी स्कूलों के आर्थिक रूप से कमजोर बच्चों को मोबाइल, इंटरनेट और अन्य डिजिटल सामग्री उपलब्ध कराने के दायर जनहित याचिका पर हाई कोर्ट में अगले सप्ताह सुनवाई होगी। गुरुवार को चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन और जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की अदालत में इस मामले पर आंशिक सुनवाई हुई। याचिका में कुछ त्रुटि रहने के कारण अदालत ने प्रार्थी को त्रुटि दूर करने और महाअधिवक्ता को इस मामले पर सरकार से निर्देश लेने को कहा और सुनवाई अगले सप्ताह निर्धारित कर दी।
पीजीटी शिक्षक नियुक्ति मामला। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने सीएम hemant सोरेन को पत्र लिखा है। इसमें पीजीटी शिक्षक नियुक्ति को लेकर उन्होंने लिखा कि हमारी सरकार ने हाई स्कूल टीचर के सत्रह हज़ार पाँच सौ बहत्तर पदों के लिए विज्ञापन निकाले थे। सन 2018 में परीक्षा फल आया और उन्नीस में नियुक्ति शुरू हुई। हमारी सरकार के कार्यकाल में नब्बे प्रतिशत पदों पर नियुक्ति हो गई। केवल इतिहास और नागरिक शास्त्र विषय के 626 सफल अभ्यर्थी की नियुक्ति की जानी थी। इनकी नियुक्ति की अनुशंसा भी हो गई है, केवल नियुक्ति पत्र दिया जाना है। शिक्षा विभाग ने 18 फरवरी 2021 को इनकी नियुक्ति पर रोक लगा दी, जबकि 11 गैर अनुसूचित जिलों में से देवघर में नियुक्ति की जा चुकी है। मुख्यमंत्री बताए ऑक्सीजन की कमी से राज्य में कितनी जानें गई। दीपक प्रकाश। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष और सांसद दीपक प्रकाश ने ऑक्सीजन की कमी से मौत के मामले में हेमंत सरकार से सवाल किया है। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री ये बताए कि राज्य में ऑक्सीजन के अभाव में कितने लोग मरे हैं। केवल थोथी बयानबाजी से जनता को सरकार गुमराह नहीं करे। उन्होंने कहा कि केंद्रीय मंत्री ने लोकसभा और राज्यसभा में ऑक्सीजन से मौत पर जो बयान दिया है वह देश के विभिन्न राज्य सरकारों से मिली रिपोर्ट के आधार पर दिए हैं। कोडरमा में बेरोजगारी भत्ता शुरू। मुख्यमंत्री प्रोत्साहन योजना के तहत अब प्रशिक्षित बेरोजगार की खोज होने लगी है। ऐसे बेरोजगारों को सरकार स्तर से पाँच हजार की राशि दी जाएगी। योजना का लाभ योग्य लाभुकों को मिले, इसके लिए डीसी आदित्य रंजन पदाधिकारियों के साथ बैठक कर अर्हताधारी बेरोजगार युवाओं को चिन्हित करने का निर्देश दिया। उपायुक्त ने बताया कि राज्य सरकार स्तर से बेरोजगारों की समस्या से निजात के लिए ग्रामीण व शहरी बेरोजगार युवाओं को रोजगार से जोड़ने एवं सहायता प्रदान करने के उद्देश्य से योजना लागू की गई है। इसके तहत लाभुकों को प्रति वर्ष पाँच हजार रुपये सहायता दी जाएगी। त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव होने तक मुखिया का बढ़ेगा कार्यकाल। झारखंड में त्रिस्तरीय पंचायत का कार्यकाल समाप्त हो चुका है। अंतिम पंचायत चुनाव 2015 में हुआ था। अगला पंचायत चुनाव दिसंबर 2020 में निर्धारित था, लेकिन कोरोना का कारण झारखंड की हेमंत सरकार ने पंचायत चुनाव नहीं करने का निर्णय लिया। इसके बाद जनवरी 2021 में छः महीने के लिए पंचायतों के निर्वाचित प्रतिनिधियों का कार्यकाल बढ़ाया गया था। अब छः महीने का कार्यकाल समाप्त हो रहा है। फिलहाल पंचायत चुनाव के आसार नहीं हैं। ऐसे में राज्य सरकार ने अब चुनाव होने तक कार्यकाल बढ़ाने का मन बना लिया है। इस बाबत जल्द ही अधिसूचना जारी हो सकती है। झारखंड में 22 नए केस मिले हैं, जो रांची से तीन, पूर्वी सिंहभूम से एक, बोकारो से एक, धनबाद से दो, रामगढ़ से दो, कोडरमा से दो, पलामू से एक, देवघर से पाँच, गुमला से एक, सरायकेला दो, सिमडेगा दो मिले हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या 305 है। भारत में चौंतीस हज़ार आठ सौ इकसठ नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या तीन लाख निन्यानवे हज़ार चार सौ नवासी है।